जर्मन तानाशाह एडोल्फ हिटलर ने द्वितीय विश्व युद्ध के आखिरी वक्त में खुदकुशी नहीं की थी। यह दावा किया है कि एक ब्रिटिश इतिहासकार ने गेरार्ड विलियम्स ने दावा किया है कि सरकारी रिकॉर्डों से पुष्टि होती है कि हिटलर और उसकी पत्नी इवा ब्राउन की मौत के बारे में मिले दस्तावेज कुख्यात तानाशाह के शव की पुष्टि करने में विफल रहे थे। आधिकारिक रिकॉर्ड के मुताबिक अभी तक यही माना जाता रहा है कि अप्रैल 1945 में हारने के बाद हिटलर ने बर्लिन में एक बंकर में अपने सिर में गोली मार ली थी, जबकि उनकी पत्नी ने घातक साइनाइड की गोली निगल ली थी। विलियम्स ने कहा, मेरा मानना है कि अप्रैल 1945 में हिटलर पत्नी इवा ब्राउन के साथ बंकर से सही सलामत बच निकलने में कामयाब रहे थे। उनकी मौत नहीं हुई थी। हम अभी तक भ्रम में थे। The daily express की रिपोर्ट के मुताबिक विलियम्स का यह दावा टेलीविजन चैनलों पर शनिवार को प्रसारित किया जाएगा, जिससे अभी तक इस जर्मन तानाशाह के बारे में दिए गए सिद्धांतों पर से पर्दा उठाया जाएगा। हालांकि इसके साथ ही एक नई बहस छिड़ सकती है। हालांकि उनके शवों को फौरन ही जला दिया गया था, जिस वजह से उनकी मौत पर रह रहकर सवाल उठते रहे हैं। बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, और हाँ, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।